इस Laptop का कहना है कि मैं जी मोड को नहीं चलाऊंगा, क्या कर लोगे? दोपहर के टाइम मैं अपने Laptop पे वर्क कर रहा था और काफ़ी ज़्यादा हीट होने की वजह से मैंने इसका जी मोड प्रेस किया। अब जब मैंने जी मोड प्रेस किया तो ये जी मोड का कुछ आया ही नहीं, ऑप्शन ही नहीं आया, इनेबल ही नहीं हुआ। मैंने बोला हो सकता है कि कुछ इंटरनल प्रॉब्लम हो गई होगी, लेकिन अभी टाइम है रात के दो बजकर छप्पन मिनट और मैं अभी इसको यूज़ कर रहा हूँ, जबकि मेरी चार्जिंग भी इनेबल, Laptop की चार्जिंग इनेबल है, तब भी ये वर्क नहीं कर रहा है। मैं आपको दिखाता हूँ किस प्रकार। जैसे ये मेरा जी बटन मैं इसको जैसे ही प्रेस करूँगा, कुछ भी कमांड ये एक्सेप्ट या फिर रिसीव कर ही नहीं रहा है। आपको मैं दिखाता हूँ, कीबोर्ड फुल्ली फंक्शनल है, ये देखिए। इसकी आर जी बी लाइटिंग मैं पूरी ऑन कर देता हूँ, बैकलिट कीबोर्ड, ये देखिए। इसका मैं जी बटन जितने बार प्रेस कर रहा हूँ कुछ भी नहीं हो रहा है। तो अब करना क्या है, देखिए मेरे साथ भी ये सेम कंडीशन हो चुकी है। अब मैं क्या करूंगा, फर्स्ट ऑफ ऑल इसका Alienware Command Center open करूंगा, वहां देखूंगा कि क्या प्रॉब्लम आ रही है। यहाँ पे आया मेरे पास Alienware Command Center app, इसको मैंने ओपन किया। अब देखते हैं कि यहाँ पास में हमें ये क्या बोलता है, क्या करने के लिए बोलता है। देख, अगर कोई अपडेट होगा तो इसी में इंस्टॉल हो जाएगा, अगर कोई अपडेट नहीं होगा तो हम इसको जाके एक बार वेबसाइट से जाके चेकआउट कर लेंगे कि इसमें कोई अगर अपडेट है कि नहीं है। अगर वहाँ पे अपडेट अवेलेबल होगा तो वहाँ से इसको अपडेट कर देंगे। देखते हैं इसमें, अरे खुल जा भाई, स्कल दिखा रहा है अपना और कुछ नहीं। एक बार और देखते हैं, जो एप्लीकेशन है वो क्लोज हो गया है, आई थिंक सो रैम से हट गया होगा। आ, एक बार और ट्राई मारना बनता है। अरे यार ये खोपड़ा ही बस दिखाएगा क्या, ओपन ही नहीं हो रहा है, पता नहीं। अचानक से, अचानक से जब इंसान अगर कोई चीज़ को यूज़ कर रहा है तो प्रॉब्लम आनी स्वाभाविक वाली बात है, लेकिन उस चीज़ को यूज़ ही नहीं किया जा रहा तो रखे रखे क्या जंग लग रही है क्या Alienware Command Center application में? ये देखिए, दे-, आपके सामने मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये Alienware Command Center मेरा क्लोज हो रहा है, वर्क ही नहीं कर रहा है, चल ही नहीं रहा है। अब मैं क्या करूँगा, इस Alienware Command Center application को ना मैं अनइंस्टॉल मार दूंगा। अब ये ऐसा करेगा तो मैं इसको अनइंस्टॉल मार दूंगा। आपके सामने मैं इसको अनइंस्टॉल कर रहा हूँ, अनइंस्टॉल, और ये मैंने किया अनइंस्टॉल। साफ साफ लिखा है Alienware Command Center is being uninstalled. जा भाई तू जा, तू यहाँ किसी काम का नहीं है, बहुत परेशान कर रहा है तू, और मेरे सब्सक्राइबर्स को भी तू परेशान कर रहा है। देखते हैं अब अनइंस्टॉल होने में भी ये एक घंटा लगाएगा। ओपन तो होने में एक घंटा लगाता ही था, अब इसमें भी एक घंटा लगाएगा। अब ये अनइंस्टॉल हो ही गया होगा, मेरे को पक्का पता है। A L आई ई, हाँ, Alienware Command Centre पूरा हट चुका है। अब एक काम करते हैं, ये वाली जो, अरे कैंसिल कैंसिल कैंसिल, जो सूट वगैरह है ना, इसको भी थोड़ा सा डिलीट वगैरह कर देते हैं फटाफट। अभी ये एक घंटा लगाएगा अभी ये, अरे बहुत पंचायत है यार। फटाफट एक बार क्या करते हैं, कंट्रोल पैनल ओपन कर लेते हैं, वहाँ पे देख लेते हैं प्रोग्राम्स एंड फीचर्स में जाके अपने पास यहाँ पर तो ये देखिए, इसका जो पैकेज मैनेजर है इसे हम लोग को अनइंस्टॉल करना है। अनइंस्टॉल, यस, और ये अपना हो जाएगा अब अनइंस्टॉल। हम्म, हम्म, बहुत अच्छे नहीं लग रहे हो तुम, काली मुंडी लेके चले आए हो, सबको परेशान करते हो ज़बरदस्ती, ना कभी जी मोड इनेबल होगा ना कुछ होगा। ये क्या लिखा है, after removal this program will no longer be available for use, uninstalling Alienware Command Center will prevent you from controlling Alien FX lighting. अरे ब्ला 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 ब्ला, हट फालतू का application, uninstall. This the program features are being uninstalled. थोड़ी देर के लिए वीडियो पॉज कर देता हूँ मैं। आ चुका है अपने पास popup, the wizard was interrupted before Alienware Command Center package manager could be completely installed, मतलब कि वो अपना काम जो है हो चुका है। अब यहाँ से हम क्लिक करेंगे फिनिश पे। अरे फिनिश भाई, हाँ ठीक है, इसको क्लोज करेंगे एक बार और फिर से एक बार कंट्रोल पैनल ओपन करेंगे, प्रोग्राम्स एंड फीचर्स पे जाएंगे। अब यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें आ चुकी हैं, कंपोनेंट्स वगैरह भी आ चुके हैं। अब इसको अनइंस्टॉल कर देते धाएँ से, yes uninstall. Stopping AWCC services, बिल्कुल स्टॉप कीजिए आप, क्लोज। ओफो बहुत सारे हैं, अनइंस्टॉल यार, मॉडिफाई नहीं करना है मेरे को, ना चलता है ना वलता है, क्लोज। ये चला गया अपना एलियनवेयर एफएक्स, ये इसको अनइंस्टॉल करते हैं, यस कंप्लीटली रिमूव, ओके। ये डिस्प्ले वाला, यस यस, ये गेम ड्राइवर है मेरे ख्याल से, नहीं नहीं ये कुछ है स्मार्ट इंस्टॉलर, पता नहीं क्या था, हाँ स्मार्ट इंस्टॉलर था, इसको भी अनइंस्टॉल हो गया, बाय, हाँ फिनिश, thank you, बहुत अच्छा लगा कि आपने रिमूव कर दिया। इसको भी अनइंस्टॉल करता हूँ मैं धाएँ से एक बार और, पिछली बार हुआ नहीं, हुआ नहीं था ये।
पता नहीं क्या हो जाता, ऑटोमेटिकली इतना बढ़िया चल रहा था और ऑटोमेटिकली चलना बंद हो गया। जी मोड इतना बढ़िया वर्क कर रहा था, ऑटोमेटिकली चलना बंद हो गया। अनइंस्टॉल। पिछली बार भी यही प्रोसेस हुई थी, लेकिन पता नहीं क्या हो गया था। इस बार भी वही लगता है, वही वाला, वही वाला पिछला वाला पॉपअप आया है। इसको फिनिश पे क्लिक कर देंगे। फिनिश पे क्लिक होता ही नहीं है, ये लगता है क्लोज पे ही क्लिक होगा जाके। हाँ ठीक है, हो गया काफ़ी अपने लिए। और बाकी तो कोई ऐसा कोई एप्लीकेशन है भी नहीं। एक बार जाके पीसी में, जिस पीसी में जाके देख लेते हैं, एक बार ऑपरेटिंग सिस्टम में जाके यहाँ पे सर्च कर लेते हैं Alienware, A L I E N W A R E, Alienware search. अगर कोई एप्लीकेशन होगा, अगर कोई फाइल होगी इसके नाम से, तो इसको भी हम लोग डिलीट कर देंगे। यहाँ पर कोई भी फाइल अवेलेबल नहीं थी तो मैंने इसको हटा दे, हटा दिया था। अब इसको करते हैं क्लोज। ये था पार्ट 1 कि मैंने अपने Alienware Command Centre को पूरी तरीके से अनइंस्टॉल मार दिया है। अब नेक्स्ट इसका जो वीडियो आएगा मैं उसमें बताऊंगा कि मैं कौन-कौन से स्टेप्स फॉलो करूंगा Alienware Command Centre को एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने में, उसको प्रॉपर्ली इंस्टॉल करूंगा और फिर मैं आपको दिखाता हूं कि आपके पीसी में जो Alienware Command Centre application है वो इंस्टॉल होता है कि नहीं होता है। और मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि मेरे विंडोज़, मेरे Laptop में कौन सा विंडोज़ का वर्जन इंस्टॉल्ड है। Thank you so much.